जैन क्लब वा भारती जैन संगठन के सयोगत तत्वधान में स्वर्गेश्री मनुरलाल तड़्धा के पून्य स्वृति में न्यू एरा हॉस्पिटल लकडगंज नाकपु में पून्दा निशुल के प्लासिक सरचरी शिवर का आयोजन दिनांक 9 एवं 10 जनवरी 2023 को होने जा रहा है ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिशत की द्वरान दी गई इस शिवर में विशेश रूप से अनुपरिया अनीश चाजेड परिवाब वर्धमान को ऑपरेटिव बैंक लिमिटेड एवं सावन भटवेरा परिवार सहीयोग कर रहा है हर वर्ष लगबग इस शिवर होट नाग वा कान की भारी दीक्रती चहरे के दाग वागाव की निशान आखों के ओपर की पलकों से पीड़ितों की शस्त्र क्रिया करेंगे इस प्रकार के मरीजों के लिए यह एक सुनेरा अफसर है वे निशुल के सरजरी करवा सकेंगे इस कैम्प में विधरब चत्तिसक हो सकता उनका इलाज एक अच्छा अमेरिका के अनुभवी डॉक्टरों द्वारा हो सके जो मरीज कैम्प में आकर इलाज करवाएंगे उनका इलाज निशुल क किया जाएगा इवं हॉस्पिटल में लगने वाली दवाईयां भी मुफ्त में दी जाएंगी उसी के साथ साथ परिजनों के लिए खाने की निशुलक विवस्था की भी संस्ता द्वारा की जा रही है मरीजों से निवेदन है कि वह अपना नाम न्यू एरा होस्पिटल कुएटा कॉलोनी लकडगंज नाकपूर में दिनांक 9 जन्वरी 2030 को सुभा 9 बजीट पंजियन करवा सकते हैं ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिशद में दी नाकपूर के नियू एरा होस्पिटल में ये बच्चों का सरजरी कैम्प है जो क्लेफ लिप और क्लेफ पैलेट से ग्रसित बच्चे हैं उनकी सरजरी की जाएंगी सरजरी करने के बाद में उनको वहापर रहने का उनके दवाईयों का और उनके रिलेटिव के खाने पीने और रहने की वैवस्था संस्था के दवारा निशुल की जाएंगी यह कैम्प अपने आप में विशेश इसलिए भी बन जाता है कि यह कैम्प में जितने बच्चे ऑपरेशन कराएंगे उसके बाद वो पूर्णता ठीक हो जाते हैं जो उनके होट कटे फटे होते हैं जिसक हम मुक्त करा सकते हैं एक छोटी सी सर्जरी के लिए तो जादा से जादा इसका प्रसार हो जादा से जादा लोग इसमें आएं हम विधर्प के 36 गड़के और रेजिस्ट्रेशन का इसका प्रोसेस बहुत सिंपल है इसमें हमने हमारे फोन नंबर से उसके फोन करके भी इसके बाद हम उनसे कॉंटेक करकर उनको सारी डिटेल बता देते हैं कैमरा परसन राजकुमा मोहर के साथ शितीजा देशमुग बीसीन न्यूस नाखपूर